एवरीवन, मैं महेंद्र पांडे आप लोगों का अपने YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज मैं आप लोगों के लिए कम्प्यूटर बेसिक कोर्स में जो मैं ट्रिपल सी से रिलेटेड स्पेशल क्लासेस दे रहा हूं, उसी क्रम में मैं आज आप लोगों के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूं। Because triple C में लिब्रे ऑफिस का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है और उसमें जो तीन मेन एप्लीकेशन है, word processing, spreadsheet and presentation. तो अब माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को रिप्लेस करके लिब्रे ऑफिस यूज़ किया जा रहा है, जिसमें वर्ड प्रोसेसिंग के लिए आपका LibreOffice Writer है। और आज मैं आप लोगों को LibreOffice Writer के बारे में कंप्लीट नॉलेज देने वाला हूं। इस वीडियो को यदि आप देख लेते हैं तो आपको किसी भी प्रकार से कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगी, because इसमें मैं लिब्रे ऑफिस को ओपन करने से लेकर के लिब्रे राइटर के पार्ट ऑफ विंडो का कंप्लीट नॉलेज, उससे रिलेटेड जो शॉर्टकट्स हैं उनका मैं कंप्लीट नॉलेज आज आपको देने वाला हूं। तथा जो मीनू ऑप्शंस पूछे जाते हैं, बार बार एग्जामिनेशन में आते हैं कि कोई भी ऑप्शन पूछेंगे ये किस मीनू में अवेलेबल है, तो आज मैं उसके लिए एक स्पेशल ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आपको कुछ भी रटना नहीं पड़ेगा और आप आसानी से सारी चीज़ें तैयार कर पाएंगे। तो, तो चलिए देखते हैं LibreOffice Writer को। वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वीडियो को बिना स्किप किए आप लास्ट तक देखें। तो शायद मेरे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब न किया हो तो अभी कर लें, because इस पर बहुत ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोस प्राप्त होते रहेंगे आपको। इस पर हर टाइप के कोर्सेज कंप्यूटर से रिलेटेड, चाहे वो हार्डवेयर हो, सॉफ्टवेयर हो, प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस हो, उन सब से रिलेटेड वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के लिए तो special Kci Tally specialist channel ही है, इसमें टैली का कंप्लीट वीडियो अपलोड हो चुका है, कंप्लीट कोर्स अपलोड है, उसको आप जा करके देख सकते हैं। तथा इसमें टैली से रिलेटेड जो टैली प्राइम अपडेट होकर के आया उससे रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेंगी। और इस पर बिजी मार्क, अदरवाइज जितने भी लगभग अकाउंटिंग के सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं उन सब से वीडियोज़ इस पर आपको मिलेंगी। तो ये चैनल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें तथा बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें, because जो भी नई इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। तो चलिए देखते हैं LibreOffice Writer. आप देख पा रहे हैं हम LibreOffice Writer विंडो पर ही अवेलेबल हैं, बट यहाँ से हम एक शॉर्टकट यूज़ करेंगे कंट्रोल प्लस डब्ल्यू और हम इसको ओपन करके दिखाएंगे, क्योंकि कंट्रोल डब्ल्यू होता है किसी भी एक्टिव विंडो को क्लोज करने का शॉर्टकट। तो हमने यहाँ से इसको क्लोज कर दिया। आप देख पा रहे हैं हम लिब्रे ऑफिस के मेन विंडो पर आ गए हैं, जो स्टार्टअप इंटरफेस है। यहाँ से हम लिब्रे ऑफिस से रिलेटेड जो भी एप्लीकेशंस हैं, जैसे writer, calc, impress, drawing, formula, database, in type के जो भी एप्लीकेशंस हैं लिब्रे ऑफिस से रिलेटेड, उसका ये एक मेन इंटरफेस है। यहीं से हम डायरेक्टली ओपन कर सकते हैं। एम एस ऑफिस में आप देखते थे, एम एस ऑफिस स्वीट पर क्लिक करते थे तो पूरा सारे एप्लीकेशन अलग अलग खुल करके आ जाते थे, वहाँ से आप ओपन कर सकते थे ऑल प्रोग्राम से जा करके। बट यहाँ आपका जब लिब्रे ऑफिस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली लिब्रे ऑफिस का मेन विंडो खुल करके आ जाएगा और यह वो इंटरफेस है जहाँ से आप किसी भी एप्लीकेशंस पर जा सकते हैं और उन एप्लीकेशन को क्लोज करने के बाद पुनः आप यहाँ आ जाएंगे। और यहाँ पर आपको यदि कोई भी रिसेंट फाइल उठानी है, चाहे वो कैल्क से हो, राइटर से हो, इम्प्रेस से हो, ड्राइंग से, फार्मूला या डेटाबेस, किसी भी प्रकार का जो रिसेंट फाइल होती है जिसे आप यूज़ कर चुके होते हैं वो यहाँ पर अवेलेबल मिलती हैं आपको।
और इस लिब्रे ऑफिस का जो ये यूनिक एक्सटेंशन है dot O D F, open document format, ये ओपन डॉक्यूमेंट फॉर्मेट है, it means open source application है। और जो एम एस ऑफिस है आपका एक क्लोज सोर्स एप्लीकेशन है। तो चलिए हम देखते हैं LibreOffice Writer. हम अगली वीडियो अपना कैल्क पर बनाएंगे, तो आज हम राइटर का कंप्लीट नॉलेज लेते हैं। आप देख पा रहे हैं हम राइटर की मेन विंडो पर अवेलेबल हैं। हम सबसे फर्स्ट राइटर का नाम देखिए, किसी भी चीज़ का, किसी भी एप्लीकेशन या कोई भी काम आप करने जा रहे हो तो सबसे पहले उसका नाम जानना जरूरी होता है। तो LibreOffice Writer का जो फाइल नेम है इसे एक टेक्स्ट डॉक्यूमेंट भी इसे हम कह सकते हैं, लेकिन ये वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है, वर्ड डॉक्यूमेंट है, इसे हम कहेंगे LibreOffice Writer एक वर्ड डॉक्यूमेंट या वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है। इसका जो यूनिक एक्सटेंशन है, डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन है डॉट ओ डी टी है, ओपन डॉक्यूमेंट टेक्स्ट, इसलिए इसको टेक्स्ट डॉक्यूमेंट भी कह सकते हैं। बट ये एम एस वर्ड की जगह इसको रिप्लेस किया गया है या एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है। आप देखें सबसे ऊपर कॉर्नर पे एक आइकन शो कर रहा है जो LibreOffice Writer का आइकन है, जिसे हम यहाँ कंट्रोल मेनू बॉक्स कह सकते हैं। चूँकि यहाँ हम क्लिक करते हैं तो कंट्रोल मेनू बॉक्स ओपन होकर के आता है, जिसमें रिस्टोर, मूव, साइज ये सारे ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। अगर यही काम हम कीबोर्ड से करते हैं तो अल्ट स्पेस बार करके हम कंट्रोल मेनू बॉक्स को ओपन कर सकते हैं। कंट्रोल मेनू बॉक्स में restore, move, size, minimise, maximise, close ये ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। तो कभी-कभी ये पूछ लेता है किसी भी एप्लीकेशन विंडो को बंद करने का शॉर्टकट क्या होता है, तो अल्ट प्लस एफ फोर होता है। तो ये लेफ्ट कॉर्नर पे control menu box and document name होगा, जो टाइटल आप डालेंगे, जिस नाम से आपकी फाइल होगी। अभी अनटाइटल्ड शो कर रहा है, बट हम इसे अगर सेव कर देंगे तो यहाँ उस फाइल का नाम आ जाएगा। इसके बाद LibreOffice Writer जो एप्लीकेशन नेम है, एंड राइट कॉर्नर पे कंट्रोल टूल्स होते हैं, जिसमें minimise, maximise, restore and close होता है। तो इस पूरी पट्टी को हम क्या कहते हैं, टाइटल बार कहते हैं। टाइटल मतलब होता है शीर्षक और बार मीन्स होती है पट्टी। जिस पट्टी पर टाइटल प्रेजेंट होता है, शीर्षक प्रेजेंट होता है, उपस्थित होता है, उस पट्टी को हम टाइटल बार कहते हैं। और डिफ़ॉल्ट तरीके से देखा जाए तो किसी भी एप्लीकेशन में सबसे टॉप पर ही टाइटल बार अवेलेबल होता है। तो टाइटल बार के जस्ट नीचे हम आते हैं, आप देख पा रहे हैं फाइल एडिट, लास्ट में देखिए हेल्प है। तो ये आपका मेनू बार है। इन्हीं मेनू ऑप्शंस में मतलब इस कंप्लीट विंडो का जो कंप्लीट नॉलेज यदि आपको लेना है तो आपको कंप्लीट मेनू बार का नॉलेज होना चाहिए। तो ये मेनू बार है, इसमें होने वाला हर वो फंक्शन यहाँ से हम ऑपरेट करते हैं। तो ये इसका मेनू ऑप्शन है, इसे हम इस पट्टी को मेनू बार कहते हैं जहां ये अवेलेबल होता है। और जस्ट इसके नीचे आपका स्टैंडर्ड टूल बार होता है, जिसे स्टैंडर्ड बार बोलते हैं। स्टैंडर्ड टूल बार क्या होता है, यहाँ जो मेनू के ऑप्शंस होते हैं वो सिंबल्स में दिए गए होते हैं किसी भी कार्य को जल्दी करने के लिए, इसलिए इनको हम स्टैंडर्ड टूल बार कहते हैं। यहाँ आपको फाइल के, एडिट के, व्यू, इंसर्ट सबसे मिक्सअप करके ऑप्शन यहाँ आपको मिलते हैं। जस्ट नीचे आप देखें ये आपका है फॉर्मेट बार, इसे हम फॉर्मेट बार कहते हैं। यहाँ से हम टेक्स्ट वगैरह में कोई भी फॉर्मेटिंग कर सकते हैं, पैराग्राफ में फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। आप देख पा रहे हैं जो ये मैं पार्ट ऑफ विंडो बता रहा हूँ, ये यूजर डिफाइंड बाय डिफॉल्ट एक व्यू है LibreOffice Writer का। तो इसमें सबसे ऊपर टाइटल बार हो गया, मेनू बार हो गया, स्टैंडर्ड टूल बार हो गया एंड फॉर्मेट बार हो गया। उसके नीचे हम आते हैं तो आप देख पा रहे हैं ये रूलर है, ये आपका हॉरिजॉन्टल रूलर है और लेफ्ट साइड में आपको देख पा रहे हैं पॉइंटर के माध्यम से मैं बता रहा हूँ, ये आपका वर्टिकल रूलर है। रूलर के बाद आप देखें पूरी विंडो आपको दिख रहा है, पूरा पेज बोर्ड दिख रहा है, जिसमें एक आपका वर्क एरिया दिख रहा है, एक वाइट कलर का व्यू दिख रहा है जिसे हम सिंगल पेज व्यू बोलते हैं। ये पेज लेआउट का व्यू है। पेज लेआउट आपके सामने पेज प्रेजेंट है और सिंगल पेज प्रेजेंट है। सिंगल पेज व्यू मैंने क्यों कहा, बिकॉज आप स्टेटस बार पर देखेंगे तो इसमें single page view, multiple page view and book view यहाँ पर आपके सामने शो करता है। आप एम एस वर्ड में अगर आप देखते हैं तो यहाँ इसे प्रिंट लेआउट भी बोलते हैं। तो ये आपका वर्क एरिया है। और आप देखें राइट साइड में एक पट्टी है जिसे हम स्क्रॉल बार कहते हैं, और स्क्रॉल बार में एक पॉइंट है जिसे हम मूव कर रहे हैं। अगर कोई भी हिडन टेक्स्ट है, टॉप बॉटम में हिडन है, तो हम एलिवेटर के माध्यम से उसको मूव करा करके देख सकते हैं। तो ये आपका स्क्रॉल बार है। स्क्रॉल बार भी दो प्रकार का होता है, एक हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार और वर्टिकल स्क्रॉल बार। तो जो ये आपके सामने है राइट साइड में, मैं आपको ये पॉइंटर के माध्यम से आपको बता रहा हूँ, ये आपका वर्टिकल स्क्रॉल बार है और नीचे की तरफ बॉटम में आपका हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार होता है, लेकिन जब उसकी आवश्यकता होगी तो आपको मिलेगा। कहने का मतलब आवश्यकता कब होगी, जब आपके टेक्स्ट लेफ्ट राइट में हिडन हो जाएंगे तो स्क्रॉल बार की जरूरत होगी और उस टाइम पर आपका हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार प्रेजेंट हो जाएगा ऑटोमेटिक। उसके जस्ट बगल में आप देखें एक पट्टी है जिसमें कुछ टूल्स प्रेजेंट हैं, इसे हम साइड बार कहते हैं। साइड बार का यूज़ क्या होता है, जो भी अपने एक्टिव विंडो पर अपने वर्क एरिया पे वर्क करते हैं तो उससे रिलेटेड उसका प्रॉपर्टीज़, उसकी स्टाइल और कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मेटिंग हम यहाँ से कर सकते हैं। आप नीचे देखें टास्क बार के ऊपर एक पट्टी है जिसे हम स्टेटस बार कहते हैं। स्टेटस आपका जो आप वर्क कर रहे होंगे अपने एक्टिव विंडो पर तो उसका कंप्लीट स्टेटस आपको प्रोवाइड करता है। जैसे पेज वन पर हम हैं, कितना वर्ड कितना कैरेक्टर लिखा है, कौन सी डिफ़ॉल्ट स्टाइल है, कौन सा लैंग्वेज हम यूज़ कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें यहाँ बताता रहता है। आप राइट साइड में आएंगे, आप देखेंगे सिंगल पेज व्यू है और उसके जस्ट बगल में आपका जूम स्लाइडर होता है। देखिए जूम स्लाइडर से क्वेश्चन आता है बार बार कि राइटर में मिनिमम जूम कितना होता है, तो राइटर में मिनिमम जूम जो होता है वो 20 होता है और मैक्सिमम जूम जो होता है वो आपका 600 होता है। बार बार एक क्वेश्चन आता है लिब्रे ऑफिस में वर्ड डॉक्यूमेंट को किस नाम से जाना जाता है, तो लिब्रे ऑफिस में वर्ड डॉक्यूमेंट लिब्रे राइटर को जाना जाता है। लिब्रे राइटर एक वर्ड डॉक्यूमेंट विंडो है। तो ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं। यहाँ मैं कुछ भी लिख के नहीं बताने वाला हूँ आपको, ये एक लेक्चर क्लास है, इसमें मैं कंप्लीटली आपको ऐसे बताते जाऊँगा और इसको आप सुनते जाएंगे, जो इंपॉर्टेंट लगेगा उसको आप नोट डाउन करते जाएंगे। इससे आपके सारे क्वेश्चंस तैयार हो जाएंगे। बिकॉज इसमें मैं आपको कंप्लीट ट्रिक बता रहा हूँ, मैं रटने का कुछ नहीं बता रहा हूँ, बिकॉज रटने वाले हमेशा फेल हो जाते हैं। अगर आप रट करके कुछ भी जाओगे तो हूबहू क्वेश्चन आपको कभी नहीं मिलते हैं, बिकॉज ट्रिपल सी में लॉजिकल फॉर्मेट के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। यदि जिसने वो जानना चाहता है कि किसने पढ़ा हुआ है, अगर इसको आप कंप्लीटली समझेंगे तभी आप उसको कर पाएंगे और तभी आप पास कर पाएंगे। तो इसलिए रटने का कुछ नहीं, आप इसको अच्छे से समझें और उससे आपको क्वेश्चंस तैयार करना है। जब आप इसके कंप्लीट नॉलेज को आप पढ़े रहेंगे, समझे रहेंगे, तो कोई भी क्वेश्चन कहीं से भी आ जाएगा उसको आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो इस वीडियो में वही मैं सारी ट्रिक बताऊंगा आपको कि कैसे आप इसको पढ़ें और इसको आप कैसे तैयार करें जिससे आपसे लिब्रे ऑफिस राइटर से आया हुआ कोई भी क्वेश्चन आपसे ना छूटे।
तो ये था आपका part of window, title bar, menu bar, standard tool bar, format bar, ruler, horizontal ruler and vertical ruler, work area आपका जिसे एक्टिव विंडो कहते हैं, सिंगल पेज व्यू है आपका, आपका scroll bar, vertical scroll bar है, साइड बार है, स्टेटस बार है एंड टास्क बार है। अब हम मेन चीज़ जो है हम समझते हैं कि हम इसमें पढ़ें कैसे, इसको तैयार कैसे करें। हमने बोला अभी आपसे कि मैं एक ऐसा ट्रिक बताऊंगा जिससे आपको कुछ भी रटना नहीं पड़ेगा। तो आप देखें मीनू के बार बार क्वेश्चन आता है, मीनू के ऑप्शंस पूछ लिए जाते हैं या शॉर्टकट्स पूछे जाते हैं या मीनू ऑप्शंस पूछे जाते हैं या फिर उसके पार्ट ऑफ विंडो से कुछ पूछा जाता है। तो ये सारी चीज़ें मैं आज इसमें आपको बता दूंगा, फिर लिब्रे राइटर में कुछ बचेगा नहीं जो आपको ना आ रहा हो। तो आप देखें फाइल, फाइल जिस पर हम वर्क करते हैं, कोई भी डॉक्यूमेंट जो हम बनाते हैं जिस पेज पर, उसको हम सेव करते हैं फाइल के नाम से। तो फाइल जो होती है, फाइल को आपका मेनू है फाइल, तो फाइल में यहाँ ये पेज जो आपके सामने प्रेजेंट है, अब इसमें आप एक से ज़्यादा पेजेस भी प्रेजेंट कर लें और उसको आप सेव कर लें तो वो एक फ़ाइल ही मानी जाएगी। चाहे एक पेज का आपका फाइल हो, चाहे दस पेज का फाइल हो, वो सब फाइल के नाम से ही जाना जाएगा। तो यहाँ आपको समझने वाली बात यह है कि फ़ाइल अगर है तो फाइल को ही हम न्यू, नई फाइल लाना चाहते हैं तो हम न्यू करते हैं, फाइल को दूसरी फाइल को लाना चाहते हैं तो ओपन करते हैं, ओपन रिमोट करते हैं, फाइल को क्लोज करते हैं, रिसेंट जिस पर हम काम कर चुके होते हैं वो फाइलें हम खोलते हैं, विजार्ड, टेम्पलेट्स, फाइल को सेव करना, फाइल सेव एज करना, फाइल का सेव कॉपी करना, फाइल को एक्सपोर्ट करना, फाइल को एक्सपोर्ट एज करना, फाइल को सेंड मेल करना, कोई भी वेब ब्राउज करना, उसका प्रीव्यू लेना है, फाइल का प्रिंट प्रीव्यू लेना, फिर फाइल को प्रिंट करना, प्रिंटर से प्रिंट करने के लिए प्रिंटर की सेटिंग करना, फाइल के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टीज़ लिखना फाइल का। तो ये सारे ऑप्शंस फाइल से हैं। मेरे कहने का बस एक ही मतलब है कि फाइल नाम, चूंकि नाम में ही गुण होता है और फाइल से रिलेटेड ऑप्शंस नीचे जो होंगे, जैसे ओपन है तो ओपन मतलब क्या होता है, कोई भी चीज़ खोलना। क्या खोलेंगे आप, अगर आप कंप्यूटर में हैं तो फाइल और फोल्डर ही होता है। फाइल और फोल्डर को ओपन करना है तो फाइल के अंतर्गत ही आपका मिलेगा। क्लोज पूछ लिया तो कोई फाइल ही हम क्लोज करेंगे। इतना आपको कॉमन सेंस यूज करना पड़ेगा, तभी आप उसको सॉल्व कर पाएंगे। मैंने अभी आपको बताया कि रटना कुछ नहीं है, बस समझ करके पढ़ लेना है। रटने वाले लास्ट तक रटते हैं और वो कुछ कर नहीं पाते, इसलिए अगर इसको आप समझ करके देख करके पढ़ ले रहे हैं फिर आपसे कोई भी क्वेश्चंस नहीं छूटेंगे। तो इस तरह से यदि आप पढ़ते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन क्लास आप करेंगे तो भी आपको लिब्रे राइटर कंप्लीटली तैयार हो जाएगा। और आप देखें फाइल में ओपन से रिलेटेड जो शॉर्टकट्स हैं, कंट्रोल ओ है, कंट्रोल एस से सेव होता है, कंट्रोल शिफ्ट एस से सेव एज होता है, Control shift O print preview का शॉर्टकट है, कंट्रोल प्लस पी प्रिंट का शॉर्टकट है एंड यूनिक एग्जिट लिब्रे ऑफिस। अभी मैंने आपको बताया कि कंट्रोल डब्ल्यू होता है तो हम एक्टिव विंडो को क्लोज करते हैं। ये जो क्लोज आपको दिख रहा है इसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल डब्ल्यू, जिससे हम लिब्रे राइटर से बाहर जाएंगे और हम लिब्रे ऑफिस के मेन विंडो, मेन इंटरफेस पे पहुंच जाते हैं। लेकिन अगर हम कंट्रोल के साथ क्यू प्रेस कर देते हैं तो हम लिब्रे ऑफिस से ही एग्जिट कर जाएंगे। तो ये एक यूनिक शॉर्टकट है एग्जिट करने का, डायरेक्टली बाहर जाने का शॉर्टकट है आपका। तो ये फाइल के ऑप्शंस हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसको आप नोट डाउन कर लीजिए, क्योंकि कुछ तो मेहनत करना पड़ेगा, ऐसा नहीं कोई ट्रिक है इसको देख लिया और आपको तैयार हो जाएगा, तो थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। लेकिन अगर किसी भी कॉन्सेप्ट को समझ करके आप पढ़ेंगे तो आसानी से उसको आप सॉल्व कर पाएंगे। अब आती है बात एडिट की। इसी तरीके से हर एक मेनू को हमें पढ़ना है। एडिट, हम एडिट कब करते हैं? जब हमने कोई भी डॉक्यूमेंट लिखा है, कोई भी पैरा लिखा है, कुछ भी सेंटेंसेस हमने लिखे हुए हैं या हमने कोई शेप बनाया हुआ है, तो उसमें हमें एडिटिंग करने की ज़रूरत होती है। और यहाँ जो एडिट करना है आपको, कोई भी पैराग्राफ है या कुछ भी शेप में हमें कोई एडिटिंग करनी है या कुछ भी हमें फाइंड रिप्लेस करना है, तो एडिट मेनू में हम ये सारा काम, एडिटिंग वाला वर्क जो होता है वो हम एडिट मेनू के अंतर्गत करते हैं। जैसे अंडू है, रिडू है, रिपीट है, cut, copy, paste, paste special, select all, selection mode है आपका, find, replace, go to, track change, comment, reference, hyperlink, exchange data, direct cursor mode आपका है, एडिट मोड। ये सारे ऑप्शंस आपके एडिट से बिलोंग करते हैं और इसमें बहुत सारे शॉर्टकट्स लिखे हुए हैं। जैसे हमने कुछ भी लिख दिया और हमने इसको क्या किया, यहाँ हम चले गए एडिट में, हमने अंडू कर दिया, तो कीर्ति टाइपिंग देखिए अंडू हो गया। जो हमने डू मतलब होता करना, अंडू कर दिया मतलब उसको हटा दिया जो मैंने किया हुआ है। हम रीडू करके उस टाइपिंग को दोबारा ला सकते हैं। तो ये ऑप्शंस हैं आपके। आप देखें इसमें कुछ शॉर्टकट्स भी दिए गए हैं जो यूनिक शॉर्टकट हैं, जो हर जगह आपको ज़्यादातर एम एस वर्ड से तो एकदम मैच करता है ये, लेकिन अलग हर जगह पर कंट्रोल प्लस जेड ही लगभग आपका अंडू का शॉर्टकट मिलता है ज़्यादातर एप्लीकेशंस में। अंडू का शॉर्टकट कंट्रोल जेड है, रीडू का शॉर्टकट कंट्रोल वाई है, रिपीट के लिए कंट्रोल शिफ्ट प्लस वाई है, कट के लिए कंट्रोल एक्स है, कॉपी के लिए कंट्रोल सी है, पेस्ट के लिए कंट्रोल बी है, सेलेक्ट ऑल के लिए कंट्रोल ए है, सेलेक्ट टेक्स्ट के लिए कंट्रोल शिफ्ट आई है, फाइंड के लिए कंट्रोल एफ है, रिप्लेस के लिए कंट्रोल प्लस एच है, गो टू के लिए कंट्रोल प्लस जी है। इस तरह से शॉर्टकट्स हैं। आपको मालूम हो मैंने ट्रिपल सी के कंप्लीट सिलेबस से, जिसमें Libre Writer, Libre Calc and Impress तथा और भी जो आपके फंडामेंटल्स हैं या डिजिटल फाइनेंस है या अदरवाइज जो भी पूरा कंप्लीट ट्रिपल सी का जो सिलेबस है उससे मैंने एक, एक स्पेशल एक वीडियो बनाया हुआ है जिसमें हमने कंप्लीट शॉर्टकट्स दिए हुए हैं। तो वहाँ से भी आप इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स को तैयार कर सकते हैं या यहाँ से आप नोट करके उस शॉर्टकट्स को आप पढ़ सकते हैं।
तो इस तरह से हम आते हैं व्यू में, और व्यू मतलब होता है देखना। कुछ भी चीज़ को शो और हाइड करना है तो आप व्यू मेनू के माध्यम से कर सकते हैं। जैसे व्यू चेंज करना, हमें नॉर्मल व्यू है, हम वेब पेज का व्यू से नॉर्मल व्यू में आना चाहते हैं। यूज़र इंटरफेस मैंने भी आपको बताया कि जो डिफ़ॉल्ट विंडो आती है वो यूज़र इंटरफेस कहते हैं उससे। तो स्टैंडर्ड टूल बार है या सिंगल टूल बार है या जो भी टूल बार्स प्रेजेंट है, और एक्स्ट्रा टूल बार्स आपको शो हाइड करना है तो टूल बार आपका मेनू है, उसमें जा करके आप सारे टूल बार्स को प्रेजेंट कर सकते हैं, एब्सेंट कर सकते हैं। स्टेटस बार को हाइड कर सकते हैं, शो कर सकते हैं, रूलर को शो हाइड कर सकते हैं, स्क्रॉल बार को। इस तरह से फॉर्मेटिंग मार्क है, टेक्स्ट बाउंड्रीज है, टेबल बाउंड्रीज है, इमेजेस एंड चार्ट्स को प्रेजेंट करना है, ट्रैक चेंजेस को शो हाइड करना है, साइड बार को हटाना है, लाना है, स्टाइल को प्रेजेंट करना है, एब्सेंट करना है, गैलरीज को, इस तरह से जो भी ऑप्शन है, फुल स्क्रीन आपको करना है, फुल स्क्रीन करना है, नॉर्मल व्यू करना है तो आप यहीं से टॉगल कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें व्यू कराने की हैं और व्यू ऑफ मेनू में ये अवेलेबल होती है। तो इस तरह इस तरह से आपको याद करने में आसानी होगी कि व्यू में हम कोई भी चीज़ को व्यू कराने के लिए व्यू मेनू का यूज़ करते हैं। तो अभी किसी ने आपसे पूछ लिया कि साइड बार कहाँ होता है, तो साइड बार तो आपके साइड में होता है, बट किस मेनू में पूछा गया, तो साइड बार को हम करते क्या है, उसको शो करते हैं और हाइड करते हैं, मतलब हम व्यू मेनू से साइड बार ऑप्शन को यूज करते हैं। ऐसे ही कुछ भी आपसे पूछ लिया, फॉर्मेटिंग मार्क्स को शो हाइड कहाँ से करते हैं, तो हम व्यू से करते हैं। ऐसे ही आपके क्वेश्चंस आते हैं, उसको आप आसानी से सॉल्व कर सकते हैं अगर आप इस तरीके से समझ करके पढ़ेंगे, because रटने से कुछ नहीं होने वाला है। आप समझ करके पढ़ेंगे तो आसानी से उसको आप सॉल्व कर पाएंगे। तो ये कुछ शॉर्टकट्स हैं जिसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। तो इस तरह से जो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं उन्हें आप याद कर लें और मीनू के हिसाब से उसके ऑप्शंस को आप तैयार करें, रटे नहीं आप। इंसर्ट आप देखें, इंसर्ट मतलब होता है कोई भी चीज़ लाना, प्रेजेंट करना, इंसर्ट करना। लाने के लिए कुछ भी इंसर्ट करना है, उसको आपके वर्क एरिया पर लाना है, तो इंसर्ट मेनू में हम जाते हैं। जैसे एक पेज के एक से ज़्यादा पेजेस की ज़रूरत है, पेज ब्रेक करते हैं, या उससे भी ज़्यादा ज़रूरत है तो मोर पेज ब्रेक में हम जाते हैं। इमेज प्रेजेंट करना है, चार्ट प्रेजेंट करना है, मीडिया लाना है, ऑब्जेक्ट्स को लाना है, शेप्स को प्रेजेंट करना है, टेक्स्ट बॉक्स लाना है, कमेंट्स लाना है, हमें वर्ड आर्ट करना है तो उसके लिए फॉन्ट करता है, हाइपरलिंक प्रेजेंट करना है, बुकमार्क प्रेजेंट करना है। तो इस तरह से सारी चीज़ों को यहाँ प्रेजेंट कराने के लिए है, इंसर्ट करने के लिए है। तो ये इंसर्ट से रिलेटेड ऑप्शंस हैं, इसको आप ध्यान से पढ़ लें, एक से दो बार आप देख लेंगे और उसका मतलब समझेंगे तो आसानी से आप एग्जामिनेशन में आए हुए क्वेश्चंस को आप क्लियरली सॉल्व कर पाएंगे। पेज ब्रेक का शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस एंटर, कमेंट का shortcut control alt plus C होता है, हाइपरलिंक का शॉर्टकट कंट्रोल के होता है। तो इस तरह से जो इंपॉर्टेंट शॉर्टकट्स हैं उसे भी आप यहाँ से नोट डाउन कर लें और उसको आप पढ़ लें। नेक्स्ट हम फॉर्मेट, फॉर्मेट मतलब होता है किसी भी टेक्स्ट में या इमेज में हम उसमें और एक्स्ट्रा इफेक्ट डालते हैं, उसको फॉर्मेट करते हैं। जैसे टेक्स्ट में या पैराग्राफ में या इमेज में या शेप्स में जो भी हम परिवर्तन करते हैं उसका जो डिफ़ॉल्ट स्टाइल है उससे ज़्यादा उसमें हम परिवर्तन करते हैं, उसको हम फॉर्मेटिंग कहते हैं। तो फॉर्मेट मेनू के द्वारा हम सारी फॉर्मेटिंग करते हैं। तो जो भी फॉर्मेटिंग से रिलेटेड ऑप्शन है वो हमें मान लेंगे कि वो फॉर्मेट मेनू में ही अवेलेबल होंगे, चाहे टेक्स्ट फॉर्मेट करना हो, स्पेसिंग करना हो, अलाइन करना हो, लिस्टिंग करना हो, क्लोन फॉर्मेटिंग यूज़ करना हो, कैरेक्टर को फॉर्मेट करना हो, पैराग्राफ को फॉर्मेट करना हो, टाइटल पेज करना हो, वाटरमार्क वगैरह देना हो, इमेजेस को फॉर्मेट करना है, टेक्स्ट बॉक्स शेप्स को करना है, वर्ड रैप कराना है, एंकर पॉइंट देना है, अरेंज करना है, रोटेशन करना है या ग्रुप करना है, ये सारा ऑप्शंस आपके फॉर्मेट से बिलोंग करता है। तो ऑप्शन को समझ करके आप पढ़ लेंगे तो आसानी से उसको आप तैयार कर पाएंगे। Clear direct formatting control plus M shortcut होता है उसका। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके तरीके हैं। इस तरीके से स्टाइल से रिलेटेड जो ऑप्शन है, हमें हेडिंग स्टाइल चेंज करना है, पैराग्राफ का स्टाइल चेंज करना है, नंबर स्टाइल चेंज करना है, ये सारा कुछ करना है। तो स्टाइल जैसे किसी में फॉर्मेट के बाद उसकी फॉर्मेटिंग की अलग अलग स्टाइल आपको प्रोवाइड करनी है, किसी एक ऑप्शन को आप अलग अलग तरीके से चेंज करना चाहते हैं तो स्टाइल से बिलोंग करता है। तो स्टाइल मेनू में वो ऑप्शंस मिल सकते हैं। जैसे किसी ने पूछा कि हेडिंग टू हमें करना है, हेडिंग की स्टाइल चेंज करनी है, हेडिंग टू कहाँ अवेलेबल होगा, तो स्टाइल में अवेलेबल होगा। सीधी सी बात, हेडिंग के जो शॉर्टकट्स हैं, हेडिंग वन है control plus one, heading two है control plus two, heading three है कंट्रोल प्लस थ्री। इसी तरीके से न्यू स्टाइल फॉर सिलेक्शन के लिए शिफ्ट प्लस एफ इलेवन है और मैनेज स्टाइल्स करना है तो एफ इलेवन यूज़ करते हैं। टेबल है आपका, तो किसी भी टेबल को बनाने के लिए रो और कॉलम की ज़रूरत होती है। Intersection of row and columns called cell. एक सेल कब बनता है, जब एक रो दो और एक कॉलम आपस में एक दूसरे को विभाज्य करते हैं तो जो बॉक्स क्रिएट होता है उसे सेल कहते हैं। तो टेबल से रिलेटेड ऑप्शन, इंसर्ट टेबल करना, रोज प्रेजेंट करना, कॉलम को लाना, डिलीट करना, सेलेक्ट करना, साइजिंग करना, मर्ज सेल करना, स्प्लिट सेल करना, मर्ज टेबल करना, स्प्लिट टेबल करना, protect cell, unprotect cell, auto format style, number format, convert, formula, ये सारे ऑप्शंस आपके टेबल से बिलोंग करते हैं, टेबल से संबंधित होते हैं। अगर इसमें से कुछ भी पूछ लिया जाए तो आप डायरेक्टली ये बता पाएंगे कि ये टेबल मेनू में अवेलेबल है। तो इस तरह से आप इसको पढ़ेंगे तो आसानी से आप कर पाएंगे। इसी तरह से फॉर्म है, फॉर्म में हम डिज़ाइन का पूरा वर्क करते हैं। हम कोई भी फॉर्म बनाते हैं या कोई भी हम पेपर वगैरह बना रहे हैं तो यहाँ से option box, check box, list box, combo box, other देखें आप बॉक्स से रिलेटेड जो ऑप्शन आ रहे हैं ज़्यादातर फॉर्म से रिलेटेड होते हैं। तो एक ट्रिक भी आप मान सकते हैं, अगर आ गया कि यार चेक बॉक्स कहाँ अवेलेबल होता है, किस मेनू में होता है, तो आप डायरेक्टली फॉर्म बोल सकते हैं। डिज़ाइन मोड कहाँ होता है तो फॉर्म में होता है। ऑप्शन बटन कहाँ पाई जाती है, फॉर्म में पाया जाता है। तो इसको अगर आप एक बार देख लेंगे, फॉर्म का मतलब आप समझ जाएंगे तो आसानी से आपका तैयार हो जाएगा। इसके बाद आती है बात टूल। टूल होता है मतलब टूल मतलब होता है औजार। अगर हमें किसी चीज़ में कुछ चेक करना है या कुछ बनाना है तो हम औजार को यूज़ करते हैं। कहने का मतलब अगर स्पेलिंग में मिस्टेक उसको सही करना है तो स्पेलिंग चेकिंग के लिए हम टूल्स में आते हैं, सीसर्स चेक करते हैं, लैंग्वेज चेंज करना है तो हम यहाँ आते हैं। हमने पैराग्राफ लिखा हुआ उसमें हम जानना चाहते हैं कितने वर्ड हैं, कितने कैरेक्टर्स हैं, तो वर्ड काउंट के माध्यम से इसे हम जान सकते हैं। कुछ कट करेक्ट करना है, ऑटो करेक्ट हम टूल्स में ही कर सकते हैं। बिब्लियोग्राफी वगैरह हम यहाँ से चेक कर सकते हैं, माइक्रोज वगैरह हम टूल से ही कर सकते हैं। तथा हम हमें LibreOffice Writer के ऑप्शंस में कोई भी परिवर्तन करना है तो हम ऑप्शन जिसका शॉर्टकट होता है अल्ट प्लस एफ ट्वेल्व, तो यहाँ से हम ऑप्शंस को चेंज कर सकते हैं। ऑटो टेक्स्ट का शॉर्टकट बार बार पूछता है, कंट्रोल प्लस एफ थ्री है। स्पेलिंग का शॉर्टकट आता है बार बार, एफ सेवन है। ऑटो स्पेलिंग चेकिंग का है shift plus F seven, scissors का कंट्रोल प्लस एफ सेवन। तो इस तरह से हम शॉर्टकट्स भी तैयार कर सकते हैं आसानी से। विंडो है, new window, close window, switch window, ये सारे ऑप्शंस विंडो से रिलेटेड होते हैं। तो ये है आपका complete LibreOffice Writer के मेनूज, जिसे आप एक ट्रिक के माध्यम से उसको समझ करके यदि आप पढ़ते हैं तो आसानी से वो सारे क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पाएंगे जो आपसे पूछे जाते हैं। जैसे कुछ क्वेश्चन आप सुन लें, इस तरह से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि बहुत सरल से क्वेश्चन होते हैं। जैसे राइटर का डिफ़ॉल्ट एक्सटेंशन क्या है तो डॉट ओ डी टी होता है। LibreOffice Writer में किसी भी लाइन की शुरुआत किस शॉर्टकट की से किया जाता है तो कंट्रोल होम पर हम करें तो हर एक किसी भी लाइन के हम स्टार्टिंग में आ जाते हैं। कट वगैरह का शॉर्टकट तो हमने बता ही दिया है आपको। कट कॉपी पेस्ट भी बार बार पूछा जाता है, जो कि एक सरल शॉर्टकट है। Cut, copy, paste, save, print, ये सब बहुत ही यूनिक है, इसको बार बार ये पूछे जाते हैं, लेकिन घुमा फिरा करके पूछता है। तो यदि आपने उसको अच्छे से पढ़ा हुआ है तो आसानी से आप उसको कर पाएंगे। जूम बार बार पूछा जाता है, मैक्सिमम जूम क्या होता है राइटर में, तो 600 होता है मिनिमम। अगर मिनिमम जूम पूछा जा रहा है राइटर का तो वो 20 होता है। सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट बार बार पूछी जाती है, तो सुपर स्क्रिप्ट की शॉर्टकट जो होती है कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी होता है और सब स्क्रिप्ट का कंट्रोल शिफ्ट प्लस एस होता है। ऐसे ही फॉन्ट की साइज जो मैक्सिमम साइज होती है, आप ध्यान दें तो यहाँ पूछ लिया जाता है, तो मैक्सिमम साइज जो होती है 96 होता है। यहाँ आप देखें 96 होता है जो डिफ़ॉल्ट तरीके से इसमें लिखा होता है, और मिनिमम पूछा जाए तो 6 हो जाता है। ये सारी चीज़ें भी ऐसे पूछी जाती है। कभी कभी पूछ लिया वर्ड काउंट कहाँ अवेलेबल है, तो टूल्स में मैंने भी आपको बताया मेनूज़ को आप अच्छे से पढ़ेंगे, फिर उसके अंदर उसके नाम में जो गुण है उसके आधार पे आप उसके ऑप्शंस को तैयार करेंगे तो आसानी से आपका सब तैयार हो जाएगा। कभी-कभी ऐसा आ जाता है कि लिब्रे राइटर एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, तो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है ये। अगर इस वीडियो को आप एक से दो बार देख लेते हैं तो complete LibreOffice Writer आपका तैयार हो जाएगा। फिर आपको राइटर के सारे क्वेश्चंस तैयार हो जाएंगे, वो एग्जामिनेशन में ज़्यादातर पूछे जाते हैं और इन सबको आपको रटना भी नहीं पड़ेगा। एक से दो बार वीडियो देख लेंगे और उसको आप नोट डाउन कर ले रहे हैं तो आसानी से LibreOffice Writer से आने वाले वो सारे क्वेश्चंस को आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो आपने तो सब्सक्राइब कर लें, because इस पे बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोस आपको मिलती रहती हैं और मिलती रहेंगी।
तथा बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसे आप कमेंट के द्वारा बताएं, उसका उचित सजेशन आपको प्रोवाइड किया जाएगा। और कमेंट के द्वारा ये भी बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।